सवाल नंबर तीन, यदि एल, देखिए इसका मतलब हुआ कि रेखाखंड ए बी की लंबाई, ठीक है, इसको एल लिखा, लेंथ लिखा हुआ है कि ए बी जो रेखाखंड ए बी है इसकी लंबाई है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि रेखाखंड ए बी की लंबाई को व्यक्त करता है ये ये जो लिखा हुआ है ये किसको व्यक्त कर रहा है, तो ये व्यक्त कर रहा है रेखाखंड ए बी की लंबाई को। देखिए एक रेखाखंड है ए बी और इसकी लंबाई को ये व्यक्त कर रहा है, यानी कि लंबाई ए बी, ए बी रेखाखंड की लंबाई, ठीक है। तो निम्नांकित रिक्त स्थान को इस प्रकार भरे कि कथन सत्य हो। सवाल में देखिए दिया हुआ है यहाँ पे कि लंबाई ए बी यानी कि जो रेखाखंड ए बी की लंबाई है वो किसके बराबर होगी, तो देखिए एल लंबाई ए सी यानी ए सी रेखाखंड की लंबाई प्लस लंबाई, और यहाँ पे आपको लिखना है। और यहाँ पे दिया हुआ है कि सी जो है रेखाखंड ए बी पर है, तो देखिए ए बी एक रेखाखंड है और इस पर एक बिंदु है सी जो इस पर स्थित है, ठीक है। तो देखिए ए बी बराबर क्या होगा, तो ए बी बराबर हो जाएगा ए सी और प्लस सी बी, ठीक है। देखिए A C A C plus C B, अगर यहाँ से यहाँ तक इसको और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये दोनों को जोड़ देंगे तो ए बी निकल जाएगा, ठीक है। तो ए बी बराबर होगा A C plus C B, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं कि रेखाखंड ए बी की लंबाई बराबर होगी रेखाखंड ए सी की लंबाई और प्लस रेखाखंड सी बी की लंबाई। तो सवाल में देखिए ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, प्लस एल यहाँ तक दिया हुआ है, यहाँ पे आपको लिखना है। तो यहाँ पे क्या है, सी बी है, तो यहाँ पे लिख दीजिए सी बी। और ध्यान दीजिएगा सी बी लिखिए चाहे बी सी लिखिए, दोनों बराबर है, ठीक है। सी बी भी आप लिख सकते हैं चाहे बी सी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी बी। सवाल नंबर चार, इसमें कहता है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। ए, एक समकोण में कितना अंश होते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए यह एक समकोण है, तो हमको पता है कि समकोण में नब्बे डिग्री होते हैं, तो डिग्री को हिंदी में बोलते हैं अंश, तो कितना, तो नब्बे, यानी कि नब्बे अंश होते हैं। नब्बे डिग्री बोलिए चाहे नब्बे अंश बोलिए, डिग्री को ही हिंदी में अंश बोलते हैं। तो एक समकोण में मुझे पता है कि नब्बे डिग्री होते हैं, ठीक है, यानी कि नब्बे अंश होते हैं, ये आंसर हो जाएगा।
देखिए सवाल नंबर बी, यदि बिंदु X कोण बी ए सी के अभ्यंतर में हो, पहले यहाँ तक आप समझिए। देखिए कोण बी ए सी, एक हम कोण बनाते हैं बी ए सी, ठीक है। तो बी ए सी एक कोण है और इस कोण में एक बिंदु है एक्स। देखिए इसके अभ्यंतर मतलब जो आएंगे यहाँ से, अभ्यंतर का मतलब क्या हुआ, यानी बी ए सी जो कोण है उसका एरिया देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक सब एरिया हो गया इसका। अभ्यंतर मतलब हुआ कि इस कोण के अंदर में कोई एक बिंदु है, एक्स बिंदु है, ठीक है। देखिए ये बिंदु है एक्स हो और कोण बी ए एक्स बराबर बयालीस डिग्री। देखिए बी ए एक्स यानी कि ये वाला एंगल, देखिए ये जो एंगल है ये आपको दिया हुआ है बयालीस डिग्री सवाल में कि ये एंगल है बयालीस डिग्री तथा बी ए सी बराबर सत्तर डिग्री। देखिए बी ए सी यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो कोण आप देख रहे हैं ये है सत्तर डिग्री। तो एक्स ए सी की माप बताइए, यानी कि कोण एक्स ए सी यानी कि ये कोण कितना है, ये वाला निकालना है आपको, ठीक है। तो देखिए इस सवाल को हम सॉल्व करते हैं। यहाँ देखिए कोण बी ए सी बराबर, देखिए बी ए सी ये जो कोण बना है ये कोण बना हुआ है इस कोण को और इस कोण को मिला करके, ठीक है। इसको अगर इसको दोनों को अगर हम जोड़ दे तो ये कोण बन जाएगा। तो पहले इस कोण का नाम लिखिए, देखिए बी ए एक्स, यहाँ लिखेंगे बी ए एक्स प्लस फिर इस कोण का नाम लिखिए, तो इस कोण का नाम है एक्स ए सी, कोण X A C. B A C बराबर देखिए दिया हुआ है B A C, B A C सत्तर डिग्री, बी ए एक्स देखिए बी ए एक्स यानी कि ये वाला एंगल आपको दिया हुआ है बयालीस डिग्री और कह रहा है कि ये एंगल कितना है ये बताइए, ठीक है। यानी कि एंगल एक्स ए सी, देखिए ये चला जाएगा इधर तो सत्तर डिग्री यानी प्लस में इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा बयालीस डिग्री बराबर कोण एक्स ए सी, यानी कोण एक्स ए सी बराबर सत्तर में से बयालीस घटा दीजिए, ठीक है। तो कितना बचेगा अट्ठाईस डिग्री, यानी कि ये वाला कोण अट्ठाईस डिग्री होगा, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे अट्ठाईस डिग्री।